Hello guys, welcome to my channel. आज हम करने वाले हैं ड्राई स्किन पर मेकअप, वो भी विंटर्स के लिए एंड एकदम ग्लोई ग्लास स्किन इफेक्ट चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना। सबसे पहले हम शुरू करने वाले हैं Toner के साथ, क्योंकि क्लेंजिंग मैं कर चुकी हूँ। मेकअप में तीन चीज़ें ज़रूरी होती हैं, वो है क्लेंजिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजिंग। ये हमारे स्किन प्रेप का मेन इंपॉर्टेंट स्टेप होता है जो हम कभी स्किप नहीं कर सकते हैं। तो क्लेंजिंग मैं कर चुकी हूँ और उसके लिए मैंने यूज़ किया था सिंपल का फेस वॉश। एंड अगर आपकी स्किन ड्राई है ना तो आपको हाइड्रेटिंग Cleanser यूज़ करना है एंड उसके बाद आपको लगाना है Toner. Toner आप कोई भी लगा सकते हो एंड आप Toner के लिए रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो, बट Toner ज़रूर यूज़ करना क्योंकि ये आपके स्किन को हाइड्रेटेड रखता है एंड आपकी स्किन के जो पोर्स हैं उनको भी अच्छे से फिल कर देता है एंड काफ़ी अच्छा स्टेप होता है आपकी स्किन के लिए। तो Toner लगा लिया है मैंने एंड Toner लगाने के बाद आपको वेट नहीं करना होता है। जैसे ही आप Toner लगाओ वेट स्किन पर ही आपको Moisturizer लगाना है ताकि जो Moisturizer है वो आपकी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके Toner के साथ मिलके। तो मैं यूज़ कर रही हूँ ये जो Moisturizer है ये पॉन्ड्स का है एंड आप ऐसा Moisturizer यूज़ करोगे जो बहुत ज़्यादा थिक हो कंसिस्टेंसी में एंड आपके स्किन टाइप को सूट करे। एंड ड्राई स्किन के लिए आपको ऐसा Moisturizer यूज़ करना है जो ऑयल फ्री ना हो, मतलब आपको कोई ऐसा Moisturizer लेना है जिस पे ये ना लिखा हो कि ये oil free moisturizer. Skin makeup के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आप एक फेशियल ऑयल अपने पास रखो एंड जब भी आप मेकअप शुरू करो आपको एक से दो ड्रॉप फेशियल ऑयल की यूज़ करनी है। मैंने अपने पाम में फेशियल ऑयल लिया एंड इसको मैं अपने पूरे फेस पे लगाऊंगी एंड इससे आपको एकदम ही ग्लो भी मिल जाएगा एंड आपकी स्किन बहुत ज़्यादा देर तक हाइड्रेटेड रहेगी एंड आपकी स्किन ड्राई या फटी फटी नहीं होगी। एंड विंटर्स में आपको फेशियल ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी है मेकअप के पहले, अदरवाइज़ आपका Foundation फट जाता है एंड आपको पता भी नहीं चलता कि आपका Foundation क्यों फट रहा। I am already loving my skin so much and इसके बाद अब मैं लगाऊंगी सनस्क्रीन। वैसे तो हम सनस्क्रीन पहले लगाते हैं बट क्योंकि फेशियल ऑयल लगाया है एंड मैं चाहती हूँ कि फेशियल ऑयल स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो सके तो मैं लगा रही हूँ सनस्क्रीन। एंड ये डे टाइम मेकअप है तो डे टाइम मेकअप में sunscreen is very important and आपको सनस्क्रीन को इस तरीके से लगाना है कि ये आपके पोर्स को भी फिल कर दे एंड आपको एक ही डायरेक्शन में जो सनस्क्रीन है वो लगानी है, इसको दोबारा ऐसे लेके नहीं आना है। अगर आप ऐसा कर दोगे तो आपके पोर्स वापस खुल जाएंगे जो कि हम नहीं चाहते हैं। तो आपको इस तरीके से सनस्क्रीन को अप्लाई करना है एंड सेम टेक्निक फॉलो करके हम Primer अप्लाई करते हैं ताकि जो हमारे पोर्स है वो अच्छे से फिल हो सके। ऑलरेडी इतने सारे स्टेप्स कर चुके हैं तो Primer को कम क्वांटिटी में ही लगाना है एंड सिर्फ अपने टी जोन पर ही अप्लाई करना, like this, this This and this इधर ही आपको सिर्फ Primer अप्लाई करना है। इसके अलावा आपको पूरे फेस पे Primer अप्लाई करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम ऑलरेडी इतना ज़्यादा स्किन प्रेप कर चुके हैं एंड हमारी स्किन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाइड्रेटेड हो चुकी है। तो सिर्फ हमको जहाँ पे पोर्स होते हैं वहाँ पे जो Primer है वो अप्लाई करना है। एंड फिर जो आपके एक्स्ट्रा आपके फिंगर टिप्स पर बचा रहेगा उसको आप अपने पूरे फेस पर ब्लेंड कर सकते हो इस तरीके से। शुरू होगा एक्चुअल मेकअप। एक मिनट का ब्रेक लिया था मैंने ताकि जो products है वो अच्छे से मेरे स्किन में एब्जॉर्ब हो सके। एंड मैं लगा रही हूँ ऑरेंज कलर का Color करेक्टर। ये हाइड करता है डार्कनेस को एंड अराउंड अगर आपके बहुत ज़्यादा पिगमेंटेशन है माउथ के पास पे तो आप इसको लगा सकते हो। एंड अगर आपके पास पिंपल हो रखे हैं तो आपको ग्रीन कलर का Color correction लगाना है। एंड इसको ब्लेंड करने के लिए आप ब्यूटी ब्लेंडर या फिर फिंगर का यूज़ कर सकते हो। ब्रश से भी ब्लेंड कर सकते हो, but beauty blender and finger से ब्लेंड करके सबसे ज़्यादा कवरेज मिलती है। एंड ब्यूटी ब्लेंडर से आपको जो फिनिश है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ मिलता है। एंड um, जो फिंगर से ब्लेंड करते हैं तो कवरेज सबसे ज़्यादा मिलता है। तो uh, इसको मैं मोस्टली मेरी फिंगर की मदद से ही ब्लेंड कर देती हूँ ताकि जो कवरेज है वो बिल्कुल भी ख़त्म ना हो जाए। एंड अपने जो डार्क सर्कल्स हैं उनको हाइड करने के लिए मैं हमेशा ही इसको यूज़ करती हूँ। इससे ना जो Conceler है वो ग्रे नहीं पड़ता है, क्योंकि बहुत टाइम क्या होता है कि आपको लगता है कि आपका Conceler तो अच्छा था बट वो ग्रे हो गया। वो ग्रे इसलिए हो जाता है क्योंकि आपने कलर करेक्ट नहीं किया होता है। इनके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ शुगर का Foundation use करना चाहिए जिस पर मैटिफाइंग ना लिखा हो। एंड मैटिफाइंग अगर लिखा है तो वो Foundation आपको छोड़ देना है। एंड हाइड्रेटिंग लिखा है तो वो Foundation आपको ख़रीद लेना है। मैंने मेरे पूरे फेस पर डॉट बना लिए एंड हम इसको ब्लेंड करेंगे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। एंड क्योंकि हमने इतना अच्छा स्किन प्रेप किया है कि ये इतनी ईजीली ब्लेंड हो जाएगा कि आप देख पाओगे कि एकदम ही एक मिनट में पूरा Foundation जो है वो ब्लेंड हो गया। एंड कवरेज इसका बहुत अच्छा है, इस Foundation का कवरेज एकदम फुल कवरेज है। तो आप देख सकते हो कि ये Foundation कितने अच्छे से ब्लेंड हो रहा है। एंड आपको ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, सिर्फ अपने प्रोडक्ट को ब्लेंड करना है हल्के हाथ से। एंड इस तरीके से आप इसको ब्लेंड कर सकते हो। सिर्फ अपने फेस पे Foundation अप्लाई करना है, अंडर आइज़ पे नहीं करना है, क्योंकि अंडर आइज़ पे हम बहुत ज़्यादा अगर लेयर्स लगा देंगे तो वो पैची हो जाता है। तो आपको ध्यान रखना है कि अंडर आई पे अपना जो Foundation है वो लेके नहीं जाना है।
ड्राई है तो आप ऑयल को बिल्कुल भी स्किप मत करना। एंड अब हम लगाएंगे Conceler. एंड Conceler को इस तरीके से आपको अप्लाई करना है। एंड आपको बहुत ज़्यादा अपने जो अंडर आई बैग्स है, मतलब वाटर लाइन है, उससे थोड़ा सा दूर ही अप्लाई करना रहता है। एंड ये वाला Conceler थोड़ा सा ड्राइंग है इसका फॉर्मूला, तो तुरंत अप्लाई करके मैं इसको सीधा ब्लेंड कर दूंगी, अदरवाइज़ ये आ, मेरी क्रीसेस में सेट हो जाएगा एंड केकी कर देगा। तो इसीलिए मैं इसको तुरंत ब्लेंड कर दूंगी। एंड आप भी कोई भी Conceler यूज़ कर सकते हो, क्योंकि जो मेन स्टेप था आ, हमारा मेकअप का आ, जो कि था ऑयलिंग, वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो अब आपका मेकअप बिल्कुल भी जो है वो ड्राई नहीं होगा थ्रू आउट। तो आपको इस तरीके से अच्छे से ब्लेंड कर देना है। एंड अगर आप beginner हो, ये वीडियो देख रहे हो ना, तो पूरा एंड तक देखना। मैं आपको आई मेकअप भी बहुत ही आसान तरीके से करना सिखाऊंगी। एंड अगर आपको लगता है कि आपका मेकअप अच्छे से नहीं होता है, आपने पूरा वीडियो देख लिया एंड आपका मेकअप मेरी तरह नहीं हुआ, मतलब कि आपका मेकअप काला दिखने लग गया, ऐसा वैसा कुछ भी है, तो फिर आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है। ऐसा नहीं है कि आपको मेकअप जो आप देख रहे हो वो मैं जो कर रही हूँ वो सही नहीं है, आपको सिर्फ प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो फिर आपका मेकअप भी अच्छा होने लग जाएगा धीरे धीरे। जैसा कि मेरा मेकअप पहले बहुत ही बेकार होता था एंड अब जब मैंने इतनी प्रैक्टिस कर ली है तो अब मैं मेकअप एकदम ही आसानी से स्मूथली कर लेती हूँ। एंड मेरा मेकअप काला भी नहीं पड़ता है एंड ऐसा भी नहीं लगता है कि मैंने products को अपने फेस पर थोप दिया है। आ, मेरे जो products हैं वो अच्छे से ब्लेंडेड होते हैं एंड बहुत ही आसानी से मैं इसको कर लेती हूँ। तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। एंड मेरे जितने भी वीडियोस आते रहते हैं, आप हर वीडियो को देख के प्रैक्टिस किया करो। आपको हर वीडियो में कुछ ना कुछ ऐसा ज़रूर मिलेगा नया जो आपको इसके पहले वाले वीडियो में नहीं मिला था। तो आप देख सकते हो आज के वीडियो में हम ड्राई स्किन पर मेकअप करना सीख रहे हैं। इसके पहले जो मैंने मेकअप किया था वो मैंने पार्टी वेयर मेकअप किया था एंड वो भी बहुत ही अच्छा लुक निकल के आया था, तो आप उसको भी देख सकते हो। एंड अभी मैं लगा रही हूँ ब्लश। एंड ड्राई स्किन के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप जो ब्लश है वो आप क्रीम ब्लश यूज़ करो एंड लिक्विड ब्लश यूज़ कर सकते हो आप। बट लिक्विड ब्लश के साथ प्रॉब्लम क्या होती है, आ, मतलब लिक्विड जो चीज़ें होती है ना, जैसे कि liquid colour correction, liquid blush, इन सब चीज़ों के साथ क्या प्रॉब्लम होती है कि वो आपकी जो फाइन लाइंस है, क्रीसेस है, उनमें जाके सेट हो जाता है। एंड जो क्रीम products हम यूज़ करते हैं वो जाके सेट नहीं होते हैं। तो ड्राई स्किन के लिए क्रीम products यूज़ करना ज़्यादा बेटर है, ऐसा मेरा मानना है। बाकी लोग क्या बोलते हैं वो मुझे नहीं पता है, बट जो मुझे लगता है मेरे एक्सपीरियंस से, जब भी मैं मेकअप करती हूँ तो मुझे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो जो मुझे अभी तक लगा है वो यही कि लिक्विड products जो है ना वो जाके सेट हो जाते हैं क्रीसेस में, एंड जो क्रीम products होते हैं वो सेट नहीं होते हैं, वो इजीली ब्लेंडेबल भी होते हैं एंड लॉन्ग लास्टिंग भी होते हैं। तो मैं मोस्टली क्रीम products ही यूज़ करती हूँ, जैसे कि cream colour corrector, cream blush and आप भी मेरी तरह क्रीम products यूज़ करोगे। और आपकी अगर स्किन ड्राई है या फिर आपकी स्किन ऑयली है, कॉम्बिनेशन है, क्रीम products कभी भी आपको धोखा नहीं देंगे एंड जाके सेट नहीं होंगे आपके क्रीसेस में या फाइन लाइंस में। तो आपको ध्यान रखना है कि आप क्रीम products ज़्यादा यूज़ करो। एंड हम ब्लश अप्लाई कर चुके हैं, अब बारी है हमको पाउडर से सेट करने की। एंड यहाँ पे ये पाउडर जो होता है ना वो गेम चेंजर होता है, ये आपके पूरे फेस को मैट भी कर सकता है एंड आपके पूरे फेस को एकदम ही डिफरेंट बना सकता है। तो पाउडर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये myglamm का पाउडर। एंड पाउडर को क्या करना है आपको, सिर्फ आपको अपना अंडर आई सेट करना है। इसके लिए आपको पाउडर को लेना है, उसको ब्लेंड करना है वहीं पे एंड उसको कम करके हल्का सा लगाना है, सिर्फ बहुत थोड़ा सा पाउडर, और वो भी सिर्फ अपने अंडर आइज पे एंड अपना टी जोन पे जहाँ पे आपको अपना Conceler लगाया है, ताकि जो आपका Conceler है वो आपकी फाइन लाइंस में जाके सेट ना हो एंड ब्लेंडेड हो जाए। तो पाउडर आपको हल्का सा लगाना है, पूरे फेस पर पाउडर लगाना नहीं है, क्योंकि अगर आप पूरे फेस पर पाउडर लगा दोगे तो वो फिर आपका मेकअप पूरा मैट हो जाएगा एंड जो भी हमने पहले इतनी सारी कलाकारी करी थी वो सब बर्बाद हो जाएगी, क्योंकि आपने पाउडर से पूरा जो फेस है वो मैट कर दिया। एंड ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो आपको सिर्फ अपना अंडर आई सेट करना है एंड अपना टी जोन सेट करना है अराउंड द माउथ, बस। क्या कर सकते हो, जो डुई मिस्ट होती है उससे अपना जो पूरा मेकअप है उसको लॉक कर सकते हो। तो आपको थोड़ा सा वेट करना है अपनी आईज ओपन करने के पहले एंड there you go, आपका मेकअप सेट हो जाएगा एंड Foundation क्रीज भी नहीं करेगा एंड हटेगा भी नहीं। तो प्रो टिप ये होती है कि जब आपने मिस्ट को स्प्रे किया है तो आपको अपने जो फेस है उसको टच नहीं करना है जब तक ये ड्राई ना हो जाए। जैसे ही ये ड्राई हो जाएगा उसके बाद अपना फेस आप टच कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, बट जब तक ड्राई नहीं हुआ है तब तक टच मत करना, अदरवाइज़ ये जो आपका Foundation है वो पैची हो जाएगा, अगर यहाँ से उखड़ भी जाता है कई बार, मेरे साथ ऐसा हुआ है। एंड ब्यूटी ब्लेंडर भी डैब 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 नहीं करना है, इसको अपने आप सूखने देना है, उसके बाद ही आपको अपना फेस टच करना है। मेकअप कर सकते हैं या फिर लिपस्टिक भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं लिपस्टिक अप्लाई करती हूँ। लिपस्टिक के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये ब्राउन लिप लाइनर एंड ये लिप लाइनर नहीं है, ये आई लाइनर है। इसके बाद मैं लगाऊंगी पिंक लिपस्टिक।
अगर आप चाहो तो आप अपना मेकअप यहाँ पर रोक सकते हो एंड आपको आगे मेकअप करने की ज़रूरत नहीं है। हमारा Glass skin makeup बहुत ही प्यारा हो चुका है, बट आई मेकअप के बिना मेरा मेकअप तो अधूरा ही रहता है, तो मैं तो करूँगी आई मेकअप। आई मेकअप करने के लिए मैं ब्राउन से शुरू करूँगी एंड ये beginners के लिए एकदम इजी होता है। आपको एक एंगल्ड ब्रश लेना है एंड आपको एक वी शेप देनी है। Now you need this type of blending brush and इसमें आपको लाइटर शेड लेना है एंड इसको टैप ऑफ करना है एंड इसको ब्लेंड करना है। इसके बाद आप एक कोई ब्राउन शेड ले सकते हो एंड उसको सेंटर पे अप्लाई करना है, वहाँ पे अप्लाई करना है एकदम लाइटेस्ट शेड। इस आप जो भी पैलेट यूज़ करो उसका लाइटेस्ट शेड आपको लगाने ले, लगा लेना है एंड हल्का सा उसको ब्लेंड कर देना है। एंड आपको सेम तरीके से अपना जो लोअर लैश लाइन है उसको भी करना है। आप ये एंगल ब्रश ही लेना, उससे ज़्यादा अच्छे से होगा। आई लैशेस को कर्ल करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये आई लैश कर्लर एंड ये मैंने ख़रीदा था लोकल डीआईवाई जाके, मतलब मेरा मतलब है लोकल मार्केट में डीआईवाई, मतलब कि मॉल गई थी मैं, वहाँ पे डीआईवाई का स्टोर था, वहाँ से जाके मैंने ख़रीदा था। एंड इसको कोट करना है मस्कारा के साथ।
जो ज़रूरी चीज़ है वो रह गई, जो कि है आईब्राउज को फिल करना। तो आईब्राउज को फिल करने के लिए सबसे पहले तो आपको आईब्राउज को कोम करना होता है। इस तरीके से आईब्राउज को अपवर्ड डायरेक्शन में कोम करना। एंड देन इसके बाद हमको सिर्फ एक लाइन ड्रॉ करनी होती है इस तरीके से। You don't have to be very मतलब बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ करना, क्योंकि हमारा जो मेकअप है वो ऑलरेडी इतना ज़्यादा ग्लोई एंड डूई है कि हम बिना हाइलाइटर के भी मेकअप कर सकते थे। And there you go.